नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो पाँच साल के लिए 100% सेफ्टी के साथ और फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ एक लंप सम अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहते हैं। सीनियर सिटीजन्स के लिए तो ऑप्शंस और भी हैं, लेकिन आज के वीडियो में बात करेंगे post office में उन ऑप्शंस की जो 60 साल से कम उम्र के लोगों के लिए अवेलेबल हैं। मेनली post office में अब तीन ऑप्शंस अवेलेबल हैं, एफडी, मंथली इनकम स्कीम और NSC. तीनों के डिटेल्ड वीडियो चैनल पर अवेलेबल हैं, तीनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लेकिन आज के वीडियो में बात करेंगे सिर्फ comparison की। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एफडी, एमआईएस और NSC के अंदर कोई इंडियन इंडिविजुअल ही इन्वेस्ट कर सकता है, एनआरआई या फॉरेनर या फिर कोई फर्म इन प्रोपराइटर हो या पार्टनरशिप हो, इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं कर सकती। एफडी को भी आप जॉइंट अकाउंट खोल सकते हैं, लेकिन किस होल्डर का कितना शेयर होगा ये आप मोड ऑफ ऑपरेशन के अंदर ही डिसाइड करेंगे। एमआईएस अगर आप जॉइंट खोलते हैं तो दो या तीन एडल्ट की खोल सकते हैं, लेकिन दोनों का या तीनों का होल्डर जो उनका रेशो है वो हमेशा इक्वल ही होता है, कम ज़्यादा नहीं हो सकता। NSC अगर आप दो या तीन का ज्वाइंट खोलते हैं तो जिसका पहला नाम है सिर्फ वही अकाउंट होल्डर माना जाता है। सेफ्टी की अगर बात करें तो सेफ हैं तीनों ही अकाउंट, 100% सेफ हैं क्योंकि तीनों post office के अकाउंट हैं। मिनिमम डिपॉजिट लिमिट्स तीनों के अंदर सेम है, हज़ार रुपये मिनिमम आप डिपॉजिट कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम का अंतर है। एफडी मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है, NSC के अंदर भी मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है। एमआईएस के अंदर एक इंसान की साढ़े चार लाख रुपए मैक्सिमम लिमिट है, लेकिन एक जॉइंट अकाउंट के अंदर नौ लाख रुपए मैक्सिमम लिमिट है, चाहे दो अकाउंट होल्डर हो चाहे तीन अकाउंट होल्डर हो, मैक्सिमम अकाउंट की लिमिट नौ लाख रुपए ही होती है। नंबर ऑफ अकाउंट आप एफडी के, एमआईएस के या NSC के जितने चाहें उतने खोल सकते हैं, वो भी अनलिमिटेड रहता है। टर्म की अगर बात करें तो एफडी एक साल, दो साल या तीन साल के लिए भी अवेलेबल होती है, लेकिन उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट केवल साढ़े पाँच परसेंट है। एमआईएस या NSC पाँच साल से कम या ज़्यादा के लिए अवेलेबल नहीं है, सिर्फ पाँच साल का ही होता है। इंटरेस्ट रेट जो मेन मुद्दा है, एफडी का इंटरेस्ट रेट जो पाँच साल की एफडी है छः पॉइंट सत्तर परसेंट, एमआईएस का छः पॉइंट साठ परसेंट और NSC का छः पॉइंट अस्सी परसेंट चल रहा है। यहाँ ये महत्वपूर्ण है कि इनकी कंपाउंडिंग फ्रीक्वेंसी क्या है। एफडी की कंपाउंडिंग फ्रीक्वेंसी क्वार्टरली है, लेकिन ये ब्याज आपको हर एक साल बाद पे कर दिया जाता है। एमआईएस जैसे कि नाम से जाहिर है मंथली इनकम स्कीम, इसका इंटरेस्ट आपको हर महीने पे कर दिया जाएगा, कंपाउंडिंग फ्रीक्वेंसी का यहाँ कोई महत्व रह नहीं जाता। NSC की कंपाउंडिंग फ्रीक्वेंसी पहले हाफ ईयरली हुआ करती थी, लेकिन अब ईयरली कंपाउंडेड होता है, यानी ब्याज पर ब्याज आपको एक साल बाद लगेगा। इसे हम पूरे एक एग्जाम्पल के जरिए फिगर्स में एग्जाम्पल बताएंगे वो वीडियो के एंड में कि कितना इन्वेस्ट करने पर आपको क्या पाँच साल बाद तीनों का रिजल्ट मिलेगा। इनकम टैक्स की अगर बात करें तो एफडी का इंटरेस्ट टैक्सेबल है, एमआईएस का इंटरेस्ट भी टैक्सेबल है, लेकिन यहाँ NSC का आपको फ़ायदा मिलता है। NSC के अंदर पहले चार साल का इंटरेस्ट पर कोई टैक्स नहीं है, सिर्फ पाँचवें साल का इंटरेस्ट पर आपको टैक्स लगता है। एटीसी के लिए एलिजिबल एफडी और NSC हैं, लेकिन एमआईएस एटीसी में आपको कोई रिबेट नहीं दिलवाता। टीडीएस तीनों ही स्कीम के अंदर नहीं काटा जाता। इसलिए जिन लोगों ने एटीसी का एडवांटेज लेना है या जो हायर टैक्स ब्रैकेट्स में आते हैं उनके लिए डेफिनेटली एफडी बेटर है पाँच साल की या NSC बेटर है। एमआईएस उनके लिए नहीं है, क्योंकि ब्याज दर कुछ भी रहे उनको जो टैक्स सेविंग होगा वो सबसे बड़ी सेविंग है। जिनको हर महीने ब्याज ही चाहिए उनके लिए तो एमआईएस ही एक ऑप्शन है। एफडी ऑप्शन उन लोगों के लिए अच्छा है जिनको एक साल बाद ब्याज चाहिए, लेकिन अगर पाँच साल तक आप रुक सकते हैं, आपको ब्याज लेने की कोई जल्दी नहीं है, तो NSC आपके लिए सबसे सिंपल और दी बेस्ट स्कीम रहेगी। प्री मैच्योर के अंदर तीनों में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। प्री मैच्योर आप एफडी और एमआईएस दोनों को करवा सकते हैं। एफडी के अंदर आपको अगर एक साल से पहले इन्वेस्ट करते हैं तो सेविंग का इंटरेस्ट मिलेगा, एक साल बाद भी आप प्री मैच्योर कर सकते हैं। एमआईएस के अंदर भी टेन्योर के हिसाब से कटौती है, कहीं पर दो परसेंट कहीं पर एक परसेंट कटौती करके आप उसको प्री मैच्योर कर सकते हैं, लेकिन NSC यहाँ प्री मैच्योर नहीं हो सकता। इसके बदले में सुविधा ये दी गई है कि NSC के अगेंस्ट आपको लोन मिल जाता है, जबकि वो लोन आपको एफडी और एमआईएस के अगेंस्ट नहीं मिलता। चलिए अब एक एग्जाम्पल को लेते हैं। मान लीजिए एक एक लाख रुपया आपने तीनों ही स्कीम्स के अंदर इन्वेस्ट किया, तो फाइनली आपको क्या आउटपुट मिलेगा, पाँच साल बाद आपके हाथ में कितनी रकम आएगी। एफडी के अंदर आपको टोटल ब्याज मिलेगा चौंतीस हज़ार तीन सौ इक्यावन रुपये, एमआईएस के अंदर आपको ब्याज मिलेगा तैंतीस हज़ार रुपये, NSC के अंदर अठतीस हज़ार नौ सौ उनचास रुपये। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, एफडी और एमआईएस के ब्याज को अगर तो आपने यूज़ करना है, अगर आपको वो रकम चाहिए है, तब तो डेफिनेटली NSC आपके लिए ऑप्शन नहीं है। आपको ब्याज की रकम अपने पर्सनल रिक्वायरमेंट्स के लिए, घर खर्च के लिए चाहिए है, आपने उसको इस्तेमाल करना है, NSC के बारे में आप सोचेंगे ही नहीं। लेकिन अगर आपने इस्तेमाल नहीं करना है और किसी भी वजह से आप NSC भी नहीं लेना चाहते, तो आपके पास दूसरा ऑप्शन ये होता है कि आप एमआईएस के और एफडी के ब्याज को री इन्वेस्ट कर दें rd account के अंदर, रेकरिंग डिपॉजिट में। तो इस हिसाब से रेकरिंग डिपॉजिट में अगर आप री इन्वेस्ट करेंगे पाँच सौ सत्तर रुपये प्रति माह एफडी के ब्याज को, तो पचपन सौ सत्ताईस रुपये आपको वो भी मिलेंगे। एमआईएस का पाँच सौ पचास रुपये प्रति महीने आपको मिलेगा, जिसका ब्याज आपको मिलेगा आरडी का पाँच हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये। तो कुल मिलाकर एफडी का आपको मिल जाएगा, एफडी और रेकरिंग का जो ब्याज मिलाकर वो अमाउंट बनेगा एक सौ उनतालीस पाँच सौ अठहत्तर, एमआईएस का एक सौ अठतीस तीन सौ तैंतीस और NSC का एक सौ अठतीस नौ सौ उनचास। लेकिन ये बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाता है, जिसको ब्याज इस्तेमाल नहीं करना है, उसकी ज़रूरत नहीं है, उसके लिए दी बेस्ट है NSC. जिसको टैक्स सेविंग पर्पस है उसके लिए एमआईएस नहीं है, उसके लिए एफडी या NSC, उसमें भी तीनों में से NSC बेटर रहेगा क्योंकि चार साल पहले उस पर कोई टैक्स है ही नहीं है।
तीनों का इंटरेस्ट रेट तो फिक्स है, फ्लोटिंग किसी का भी नहीं है। लेकिन जो सबसे मेन बात है वो आपको सोचना चाहिए कि आप किस टैक्स ब्रैकेट के अंदर आते हैं, आपको एटीसी का एडवांटेज लेना है या नहीं लेना है, आपको मंथली ब्याज चाहिए, हर साल ब्याज चाहिए या फिर पाँच साल बाद आप इकट्ठा ब्याज ले सकते हैं। सेफ्टी तीनों के अंदर इक्वल है। पाँच साल बाद ही अगर आप ब्याज इकट्ठा लेना चाहते हैं तो एम आई एस और एफ डी के बारे में आपका सोचना बेकार है, सिर्फ आप NSC लीजिए। टैक्स सेविंग चाहते हैं तो भी आप NSC लीजिए और हर महीने अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो डेफिनेटली आप एम आई एस के अंदर इन्वेस्ट कीजिए, वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। तीनों के डिटेल्ड वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर भी कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, देखते रहें different moods. Thank you.